फाइनल कर दिया फिर से शुरू हो।
कोई ठीक है, ठीक है। अब क्या है कि ये, ये जो हमारा एंगल हम तो पता है कि ये 30 डिग्री होगा और क्या होगा, 30 डिग्री होगा, मगर ये जो हमारा है इसमें जो है हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं ऐसे, ठीक है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं। और देखो अगर ये x है y, अगर ये मान लो पहले कि ये x है, अगर ये y है तो ये क्या होगा, z होगा। अगर इसमें बनेगा तो एक्स वाई बनेगा, एक्स वाई बनेगा, और इधर बनेगा तो क्या बनेगा, वाई जेड बनेगा, सॉरी इधर जेड है, एक्स है वाई है जेड, इधर भी ले सकते हैं इधर भी ले सकते हैं, ठीक है। ऐसा ही डायरेक्शन बनता ना, ऐसा बनेगा, ऐसा बनेगा और ऐसा बनेगा। अगर ये एक्स है ये वाई है तो जेड है, तो ई जो एक्स इधर होगा तो इधर पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा, यहाँ कोई निगेटिव पॉजिटिव से मतलब है नहीं। हमको देखना है, हमको जो देखना है यहाँ पे कि X Y plane, Y Z plane और एक्स वाई प्लेन, तो एक्स वाई प्लेन का तो बना लिए, ठीक है। अब हमको बनाना है किसका, किसका बनाना है, एक्स जेड का बनाए, बोलो एक्स, और ये क्या हुआ वाई, और ये जेड, ठीक है। किसका बनाना चाहते हैं आप? अगर हम इसको एक्स है, अगर इसको हम जेड ले लें तो एक्स जेड प्लेन में बनेगा, ठीक है। अब उसके लिए क्या करते हैं, या इधर अगर ये एक्स है इधर भी हम एक्स ले लें तो अगर ये वाई है तो इधर अगर हम जेड लें तो क्या बनेगा, जेड वाई जेड प्लेन में बनेगा, ठीक है। दोनों के लिए प्रोसेस सेम है, बनाते कैसे वो बात देख लेते पहले, ठीक है। ये परपेंडिकुलर होगा और यहाँ से हमको पता है कि ये जो एंगल बनेगा कितना बनेगा, 30 डिग्री बनेगा, और इधर बनाना नहीं है हमको, किस में बनाना है, वाई जेड प्लेन में बनाना है। तो वाई जेड प्लेन में अगर बनाना है तो बाकी हम मिटा देते हैं ताकि आप कंफ्यूज ना करें। ये अगर वाई है और ये क्या है, जेड है, ठीक है। अब क्या है कि ये परपेंडिकुलर हुआ और प्रोसेस वैसा है का सेम रहेगा। जैसे ये पॉइंट पे है ना, इस पॉइंट पे हम क्या सेलेक्ट करेंगे, ए, ए पॉइंट पे सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद ए से हम कहाँ जा रहे थे, डी जा रहे थे और बी जा रहे थे, तो ए से डी, तो ए से जो है बी हम इस पे चले जाते हैं, ठीक है। और दूसरा क्या है, ए से डी, तो ए से डी इस पे जाना होगा, ठीक है। मान लेते हैं डी यहाँ आया, उसके बाद डी से कहाँ जाना होगा, सी, तो सी इसी के पैरेलल होगा ना, इसी के पैरेलल होगा, और इसके पैरेलल होगा तो ऐसा होगा, और सी चालीस ही रहेगा, ठीक है, क्या रहेगा चालीस, फोर्टी, और सी से क्या आएगा बी, सी से क्या आएगा बी, और ये इसके क्या होगा पैरेलल होगा, यानी ऐसा परपेंडिकुलर, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, सी आएगा, ए डी सी और बी, इस तरह से ये सिस्टमेटिक होगा। और ये वाई जेड प्लेन है, अगर एक्स जेड प्लेन होगा तो इधर बनेगा, ठीक है, या एक्स, इसको आप एक्स मान लो, इसको जेड मान लो, एक्स जेड प्लेन होगा, मगर प्रोसेस क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये वाला पहला था, ठीक है ना, ये बना हुआ, दूसरा ऐसा आया कि नहीं, ये वाला फिगर ऐसा दिख रहा है कि नहीं,
थोड़ा थोड़ा।
थोड़ा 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 दिख रहा है,
डायमेंशनली थोड़ा गड़बड़ाया है।
देखो ऐसा, ये ऐसा है, ऐसा है ना, ये ऐसा दिख रहा है कि नहीं, ठीक है। अब जो है, अब क्या है इसमें करा है कि नेक्स्ट क्वेश्चन है, draw the isometric view of a hexagon with 40 mm side such that its surface P is parallel to to the HP and a side parallel to the VP. Hexagon सब लोग जानता है क्या होता है हेक्सागोन, क्या कितना साइड होता है, सिक्स, दो साइड के बीच का एंगल कितना होता है 120, पेंटागोन में 108, ठीक है। इसको समझना होगा कि ये कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। ये हेक्सागोन तो है छह साइड होगा, साइड 40 है, मगर कहता है कि its surface is parallel to HP and VP. Hexagon बोला है, सरफेस है, हेक्सागोन कुछ भी नहीं बोला, सिर्फ और सिर्फ क्या बोला है, हेक्सागोन बोला है। और हेक्सागोन जो होगा और एक सरफेस एचपी पे है तो उसका, तो पहले हम हेक्सागोन बनाएंगे। हेक्सागोन दो ही तरीका से बनता है, एक तो ऐसा बनता है, ठीक है, और दूसरा ऐसा बनता है।
इस तरह का बनता है हेक्सागोन। ये हेक्सागोन जो है जब बोलेगा परपेंडिकुलर तब बनता है। क्या बोला है? पैरेलल एचपी का बोला है, ये वाला हेक्सागोन पैरेलल वाले में बनता है, ठीक है। ये इतना थोड़ा ध्यान रखना है। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे कि सबसे पहले हेक्सागोन बनाते हैं, इसका प्रोसेस कैसे वो देख लेते हैं। सबसे पहले क्या है, हेक्सागोन बनाएंगे हम। पहले हॉरिजेंटल लाइन लेंगे कितना का, 40 का। कैसे बनाते हैं हेक्सागोन देख लीजिए। 40 का लेंगे, मान लेंगे कि ए है और क्या है, बी है। उसके बाद ए को एक, ए को रेफरेंस लेकर के और बी को रेफरेंस लेकर के हम बनाएंगे 120 डिग्री ऐसे। किसके मदद से? कंपास के मदद से। 6 दिन लगेगा, ठीक है। ये बन गया। उसके बाद साइड 40 होना चाहिए, तो फिर साइड 40 है तो साइड 40 यहाँ भी काट लिए और यहाँ भी काट लिए। उसके बाद फिर यहाँ से क्या होगा, इसको रेफरेंस लेकर के, इसको रेफरेंस लेकर के फिर 120 डिग्री बनाना ऐसे, ठीक है। इसको रेफरेंस लेके और इसको रेफरेंस लेके क्या बनाना है, 120 डिग्री। कोई दिक्कत? उसके बाद फिर 40 क्या करना है, मेजर कर लेना है। तो मान लो 40 जो आया यहाँ पे आया और यहाँ पे आया, ये भी कितना आएगा 40, ये भी 40, ये भी 40 और क्या ये भी 40, और इसको क्या कर देंगे, मिला देंगे। ये तो हेक्सागोन बना, ठीक है। मगर Isometric Projection बनाने के लिए सबसे पहले हमको बॉक्स, बॉक्स चाहिए, ठीक है। तो चाहे वो पेंटागोन का हो, हेक्सागोन का हो, ट्रायंगल का हो, सर्किल का हो, सबसे पहले उसको हम ब्लॉक में बंद करते हैं, ठीक है। और ब्लॉक में बंद करते हैं तो देखिए कैसे करते हैं ब्लॉक में बंद इसको, ठीक है। देखिए सबसे पहले ब्लॉक में बंद करने के लिए इसको ऐसे मूव करेंगे, ठीक है, और इसको ऐसे और इसको ऐसे। Isometric Projection में अगर ट्रायंगल बोला है, रेक्टेंगल बोला, रेक्टेंगल नहीं, अगर पेंटागोन बोला है, हेक्सागोन बोला है, सर्किल बोला है, उसके लिए सबसे पहले दिए हुए फिगर को ब्लॉक में चेंज करना है, ठीक है। पहले ब्लॉक बनेगा तभी उसके अंदर का काम होगा। जैसे ऑर्थोग्राफिक में पढ़ते थे ना कि सबसे पहले लेंथ ब्रेथ थिकनेस पता हो जाएगा तभी हम ब्लॉक बनाएंगे, तब उसके अंदर सारा काम कर पाएंगे। ऑर्थोग्राफिक आइसोमेट्रिक में भी सबसे पहले हमको ब्लॉक बनाना पड़ेगा, ठीक है। ये ब्लॉक जब बन जाएगा उसके बाद हम उसमें काम करेंगे, उसमें हेक्सागोन बनाएंगे। तो सबसे पहला काम ये समझ में आया कि नहीं आया?
उसके बाद अब देखिए ये जो साइड था ए बी सी डी, उसके अलावा हम पहला ब्लॉक जो बनेगा ए बी सी और डी। कोई दिक्कत है तो बोलिए। ये यहाँ पे ए बी सी डी, ये जो आपका मेजरमेंट आएगा ना वो आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। ये जो आप निकालना पड़ेगा मेजर करके, ये ए बी का जो दूरी है और ए डी का जो दूरी है आपको स्केल से मेजर करना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर हम बनाना शुरू करेंगे तो देखिए कैसे बनाएंगे।
इसका एट सेवन आता है सर।
कितना आता है? एट सेवन, एट्टी सेवन। और ये कितना आता है?
नहीं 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 इसका एट्टी इसका एट्टी
एट्टी,
इसका सेवेंटी।
ठीक है। अब देखिए ये अब क्या है कि जो ब्लॉक बनेगा वो एट्टी और सेवेंटी का बनेगा। ये क्या है? रेक्टेंगल। एट्टी और सेवेंटी क्या है? रेक्टेंगल है। तो सबसे पहले काम क्या करेंगे, रेफरेंस लाइन लेंगे और एक पॉइंट सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब देखो ए कर लें सेलेक्ट, यहाँ वाला ए, अगर ए सेलेक्ट करेंगे तो ए से देखिए ए से कहाँ जा सकते हैं, बी, और कहाँ जा सकते हैं, डी। तो पहले आइसोमेट्रिक है, तो अगर देखो अगर लोकेशन स्पेसिफाइड ना करे क्वेश्चन में कि कौन सा प्लेन में बनाना है, तो जनरली हम एक्स वाई वाला फॉलो करते हैं, ठीक है। अगर कोई भी लोकेशन ना हो तो ये जो सिंपल वाला बता रहे हैं वो उसमें करते हैं। तो ये जो हमारा आ गया ये थर्टी डिग्री और ये कितना,
पॉइंट मिड पॉइंट
क्या
सर ये जो पॉइंट जो आप लिए हैं वो लाइन पर मिड पॉइंट होना ज़रूरी है या फिर कहीं भी ले लेंगे?
कौन सा पॉइंट, ये नहीं नहीं कहीं भी ले सकते हैं, कहीं भी, ये जरूरी नहीं कि मिड पॉइंट पे लेंगे, कहीं भी ले सकते हैं, मगर मिड पॉइंट पे लेंगे तो अच्छा लगेगा, और अच्छा का मतलब आप समझ ही रहे हैं, नंबर ज़्यादा, ठीक है।
ये जो ए
अब क्या है कि देखो ए पॉइंट जो है, ए पॉइंट यहाँ का लिए तो ए से क्या जाएंगे, बी, तो बी यहाँ पे आएगा मान लो, और ए से क्या जाएगा, डी। अब थोड़ा सा दीजिए देखिएगा, डी आ गया। ए से जो हमारा है, ए से जो बी की दूरी कितना, एट्टी, ए से बी की दूरी एट्टी और ए से डी की दूरी सत्तर। उसके बाद हम क्या करेंगे, मिनी ड्राफ्टर से इसके पैरेलल इधर लेंगे और इसके पैरेलल इधर लेंगे, ठीक है। और वहाँ जो कटेगा वो हमारा क्या आ जाएगा, इस तरह का बनेगा ब्लॉक, ऐसा ब्लॉक बनेगा, किसी को दिक्कत। अब देखिए इसके ये पैरेलल होगा, इसके ये पैरेलल होगा, ठीक है। उसके बाद अब करना क्या है आपको कि ये जो हेक्सागोन वाला जो पॉइंट है ए बी सी, डी ई और एफ मान लेते हैं हम कि A B C D E और एफ है, और इसको हमको इस पे क्या है बनाना है। अब देखिए ए से, कैपिटल ए से स्मॉल ए का कुछ ना कुछ दूरी होगा, होगा ना, उसको हम लोग कंपास से मेजर कर लेंगे। कंपास से, जो नहीं तो दो आंख निकालने वाला होता है, क्या होता है वो, डिवाइडर, ठीक है। तो उसको ऐसे करेंगे और यहाँ से, तो समस्या उसमें क्या है ना कि वो सीट पे छेद करना पड़ेगा ना, तो हम लोग जनरली कंपास से ही मेजर करते हैं। तो कंपास से मेजर कर लिए और यहाँ से ए पे रख के क्या कर लेंगे, काट लेंगे, ठीक है। ये जो पॉइंट हमको मिलेगा वो क्या मिलेगा, ये क्या मिलेगा हमारा, स्मॉल ए मिलेगा, ठीक है। उसके बाद ए से बी की दूरी 40 तो पता है, तो यहाँ से ए से ए पे ए को सेंटर मान के और काट लेंगे ऐसे, कितना का,
फोर्टी।
40 का। और बी स्मॉल बी से कैपिटल बी मेजर करने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद, उसके बाद मत
इस पॉइंट पे स्मॉल बी।
ये हम मिला देते पहले, ये बी हो गया, ठीक है। उसके बाद अब देखिए जो है बी और सी के बीच में, बी और सी के बीच में स्मॉल सी है, तो बी वाले ल-, जो हमारा बड़ा वाला है उसमें बी से मेजर कर लेते हैं ये दूरी कंपास के मदद से, और इसको हम बी है ना यहाँ पे मार लेते हैं, कोई दिक्कत, ये कौन सा पॉइंट हो जाएगा, सी। उसके बाद सी वाले पॉइंट पे आइए, सी से डी की दूरी यहाँ है, ठीक है ना, और सी से डी, सी कौन सा पॉइंट है हमारा, ये सी से डी यहाँ आएगा, ये पॉइंट हमारा क्या है, सी है। उसके बाद सी से डी की, सी से ई है ना, ये ई की दूरी जो है यहाँ पे ये कटेगा, कितना रहेगा, फोर्टी, फोर्टी, ये फोर्टी रहेगा। उसके बाद ये हो गया। उसके बाद कैपिटल डी और small A, capital sorry capital D और कैपिटल ए के बीच में कौन सा पॉइंट है, एक पॉइंट है, तो डी, कैपिटल डी से एफ की दूरी नाप लेंगे और कैपिटल डी से यहाँ पे क्या कर लेंगे, काट लेंगे, और ये दूरी हमारा क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा। ये हमारा था ए बी सी, ये डी ई और एफ। अब क्या करेंगे, सबको मिला देंगे, ऐसे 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 और ऐसे, छह साइड बना, हेक्सागोन बना। बट ये टोटल है, ये इंटरनली 120 होगा, एंगल डाइवर्ट होगा, ठीक है, आइसोमेट्री में जब जाएगा तो चेंजेज आएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग बनाते हैं किसका प्रोजेक्शन, Hexagon का, पेंटागोन का, ठीक है। जब आप ये नहीं बनाने आएगा तो आगे पढ़ेंगे पेंटागोन पिरामिड, Hexagon pyramid, कोन, तो ये नहीं बन पाएगा, ये जरूरी होता है। वो यहाँ तक किसी को दिक्कत है पूछना है तो पूछ लो, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद है draw the isometric view of a circle with 60 M M diameter on a three principal plane using ordinate method. एक होता है ऑर्डिनेट मेथड और एक होता है फोर सेंटर मेथड, ठीक है। फोर सेंटर मेथड और एक क्या होता है ऑर्डिनेट मेथड, ठीक है। जनरली जो आप लोग को पढ़ना होता है या बनाना होता है, बनाने का तरीका भी सेम ही है, बट उसमें फोर सेंटर मेथड ज़्यादा प्रीफर किया जाता है और वो आसान भी है, ठीक है। फोर सेंटर मेथड। अब क्या है कि हम अभी बताए थे कि अगर वो सर्किल बोलेगा, पेंटागोन बोलेगा, Hexagon बोलेगा, ठीक है, सर्किल बोलेगा तो पहले ब्लॉक बनाना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम बताते हैं ये सर्किल का डायमीटर कितना बोला, 60। तो सबसे पहले एक सेंटर होगा सर्किल का, और उसको सर्किल को सेंटर होगा तो सर्किल बनेगा ऐसा गोल गोल, ठीक है, गोल गोल बनेगा ना, ठीक है। उसके बाद हम क्या बताए थे अभी, बॉक्स में घेरना है। देखो बॉक्स में तो घेरना है ही, फिट कर देना है। अब कोई लड़का जो है ना इसमें खेला कर देगा, पता है क्या वो करेगा कि बॉक्स में ना घेरना है तो ऐसा घेर देते हैं, बॉक्स में ही ना घेरना है ऐसा घेर देते हैं। सब तो घेराले है, मगर ऐसा घेरने का मतलब नहीं है। तो घेरने का मतलब है कि कंप्लीट जो फिगर है वो उस बाउंड्री लाइन से ना बाहर जाना चाहिए ना अंदर रहना चाहिए, ठीक है। कंप्लीट घेरने का मतलब यही है। एक चीज़ और इसमें ध्यान देने वाली बात है कि जब भी सर्किल का बात आता है तो हम इसका डिवीजन करते हैं। क्या करते हैं? डिवीजन करते हैं, क्योंकि सर्किल में कोई भी कॉर्नर पॉइंट नहीं होता है, और कॉर्नर पॉइंट जब नहीं रहेगा ना तो वहाँ हम उसको पॉइंट को ले कैसे पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए सर्किल को हम लोग 8 पार्ट में या 12 पार्ट में क्या करते हैं, बांटते हैं, ठीक है। आप लोग को पता होगा कि अगर सर्किल है तो 360 डिग्री एंगल बनाता है, और इसको अगर 8 पार्ट में बांटना है तो डिवाइड करेंगे कितना से, कितना डिग्री आएगा, ये आएगा 45 डिग्री, ठीक है। यानी एक डिवीजन जो होगा सर्किल का वो कितना पार्ट में होगा, 8 डिवीजन में। अब देखो पहला जो डिवीजन होगा ये तो 4 डिवीजन हो जाएगा, सेंटर टू सेंटर चला जाएगा, बोलो कोई दिक्कत। और ये एंगल 90 डिग्री बनाता है तो बाई सेक्शन मेथड से पहले तो इतना मिला लेंगे, एक प्रोसेस होता है बाइसेक्शन ऑफ आर्क, ठीक है। उसके मदद से क्या करते हैं कि मान लो ये ए है, बी, सी और डी, अगर इसको डिवाइड करना है, आर्क को दो पार्ट में डिवाइड करना है, इक्वल पार्ट में अगर डिवाइड करना है, तो हम क्या करते हैं, बी को सेंटर ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं, बी को सेंटर ले लेते हैं और आधा से अधिक, ये आर्क का जितना लेंथ होगा आधा से अधिक, देखो यहाँ पे हम हाथ रखे हैं, ये आधा से अधिक है, आधा से अधिक हुआ, आधा से अधिक हुआ तो एक आर्क ऐसा लिए, ले लिए, किसको सेंटर मान के, बी को, और उसी तरह से सी को सेंटर मान के क्या करेंगे, इसको काट लेंगे और इसको इससे क्या कर देंगे, मिला देंगे।
एक आध
ये जो डिवीजन ऑटोमेटिकली 45 डिग्री आ जाएगा।
आ जाएगा।
कोई दिक्कत? ये टोटल प्रोसेस बनाएंगे इसमें, ठीक है, मगर इतना समय भी तो नहीं है ना हमारे पास। हमारे पास प्रोटेक्टर है और इसको अगर हम जान रहे हैं कि पैंतालीस नब्बे है तो हम 45 पे डॉट मार के क्या कर लेंगे,
काट लेंगे।
45 पे डॉट मार के काम कर लेंगे, कोई दिक्कत? उसके बाद अब क्या है कि हम इसको बना लेते पहले, और ब्लॉक में भी कवर है, ठीक ना। अब ध्यान दीजिएगा, ये फिर से मानते क्या, capital A, capital B, capital C और कैपिटल डी, कोई दिक्कत नहीं। अगर ये दिक्कत नहीं है तो अब इसी चीज को हम बनाते हैं। अब देखो ये जो डिवीजन है ना, डिवीजन, इसको हम लोग मानते हैं 1, इसको मानते हैं 2, इसको ये 1 डिवीजन हुआ ना, ये 2, ये हमारा दूसरा होगा, ये तीसरा होगा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां और आठवां, ये 8 टोटल डिवीजन हुआ, ठीक है। उसके बाद अब देखिए इसी सर्किल को हम बनाएंगे आइसोमेट्रिक में, ठीक है। ये तो अभी किस में है, ऑर्थोग्राफिक में है ना, तो हम, हम जो लोकेशन सेलेक्ट कर रहे हैं वो सिंपल वाला, एक्स वाई वाला, ठीक ना। अब देखो ये जो हमारा कितना आएगा, ये भी कितना आएगा, ये हमारा कितना आएगा 30, और ये भी क्या आएगा 30। तो सबसे पहले ए बी सी डी को बनाएंगे, यहाँ पे बनाएंगे कि नहीं बनाएंगे? ए बी को मापना पड़ेगा क्या? मापना पड़ेगा?
दिया हुआ है।
डायमीटर ही मैक्सिमम आएगा, नहीं आएगा। अगर डायमीटर मैक्सिमम आएगा तो हम ए पॉइंट यहाँ सेलेक्ट कर लें, किसी को दिक्कत, यहाँ पे ए पे ए कर सकते हैं, और ए से क्या जाएंगे, और ए से क्या जाएंगे, डी जाएंगे। और उसके बाद हम बताए थे कि इसके पैरेलल इस पे चले जाएंगे, इसके पैरेलल इस पे चले जाएंगे, और जहां कटेगा वहां हमारा क्या आएगा, आंसर आएगा। दूसरी बात ये भी बोले थे कि ये चालीस साल, ये साठ है ना, अगर ये साठ है तो क्या करेंगे, कंपास पे साठ ले लेंगे और डी को एक सेंटर मान के आर खींचेंगे और बी को सेंटर मान के क्या खींचेंगे, एक आर खींचेंगे, और दोनों को मिला भी देंगे तो हमारा काम क्या हो जाएगा, बन जाएगा। ठीक है, उसके बाद अब क्या है समस्या कि ये सारे पॉइंट को दिखाना होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात जितना का है। तो सबसे पहला काम क्या करते हैं ना कि जो जितना जो हमारा माइनर एक्सिस होता है उसको मिला देते हैं। ठीक है, यानी देखिएगा हम ब-, क्या बना रहे हैं, सबसे पहले इसको ऐसे मिला देते हैं और दूसरा बात ऐसे मिला देते हैं। क्यों इसको फोर्थ सेंटर बोलते हैं, जब कंस्ट्रक्शन करेंगे तो बताएंगे। ये इतना काम करने के बाद ये ए बी, उसके बाद बी सी, सी डी और ए डी का मिड पॉइंट निकालते हैं। क्या निकालते हैं, मिड पॉइंट। मतलब अगर ये चालीस होगा तो बीस पे होगा, अगर ये साठ होगा तो तीस पे होगा। ठीक है, उसका मिड मतलब समझ रहे हैं। तो हम इसका ऐसे मिड निकाल लेते हैं। कलर चेंज कर लें, ब्लू नहीं दिखता है,
सर इसमें सर येलो भी वाइट आ रहा है।
पिंक ले लें।
इसमें सब वाइट दिखाई दे रहा है। ये भी आ बढ़िया ही दिख रहा है। वहाँ सब वाइटे है। ग्रीन दिख रहा है सर, ग्रीन ले लीजिए।
ठीक, तो देखो ये वाला जो है, ये वाला बात नहीं, ये वाला, ये वाला और ये वाला क्या है, मिड पॉइंट है। कौन सा है, हरा वाला क्या है, मिड पॉइंट है। अब देखिएगा इधर ध्यान दीजिएगा, इस दोनों को इस सी से मिला लेते हैं ऐसे। बोर्ड पे थोड़ा ध्यान दीजिए, इसको क्या करते हैं ऐसे और ऐसे ट्रायंगल बनाते हैं। एक ट्रायंगल ऐसा बनेगा और दूसरा जो ट्रायंगल बनेगा, दूसरा जो ट्रायंगल बनेगा,
वहां से पे आएगा।
ठीक है, मगर ध्यान दीजिएगा इस बात का, ठीक है, अब देखिए यहाँ पे ग्रीन से ही कर लेते हैं। देखिए ये वाला जो है ना, सी को सेंटर मान, सी जब रेफरेंस होगा तो ये वाला पॉइंट ऐसे मिलेगा और ये वाला ऐसा मिलेगा, ठीक है। दूसरा एक से, ए से ये जो मिड पॉइंट है, मान लो इसको एक दो तीन चार मान लेते हैं, एक दो तीन और चार मान लेते हैं, ठीक है। यानी ए से जब सी को लेंगे ना तो एक और चार से मिलेगा, ठीक है, और ए को लेंगे तो तीन और दो से मिलेगा। मगर खास बात ये जहाँ काटा है ना उसी से पास होके जाएगा। अगर आपका पास होके नहीं जा रहा है मतलब आपका गलत है, ठीक है। तो हम कोशिश करते हैं कि मेरा पास होके जाए, ठीक है, पास होके गया। उसके बाद सेम चीज यहाँ से भी ये पास होके जाना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे आ गया मेरा, ठीक है। अब देखो फोर सेंटर इसीलिए कहते हैं कि एक सेंटर ये हुआ, दूसरा सेंटर ये हुआ, तीसरा सेंटर ये हुआ और चौथा सेंटर ये हुआ, और इसी के मदद से हम बनाएंगे इलिप्स। देखिए कितना आसान, बहुत मजा आएगा। क्या ये वाला बता रहे हैं, बता रहे हैं। अब देखो ये सबसे पहले ये तो समझ में आया कि ये पीला वाला जितना है कंस्ट्रक्शन समझ में आ गया। दूसरी बात अब क्या है कि ये जो व्हाइट वाला मिलाए हैं ये डायगोनली मिला दिए, इससे भी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद ये जितना पीला वाला साइड है A B, A B, B C, C D और ए डी, सबका मिड पॉइंट निकाले हैं, इससे में भी कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद क्या किए कि हम ये जो मिड पॉइंट है ना, तो सी को सेंटर माने, सी को सेंटर माने और ए को मिला दिए लाइन ऐसे। उसके बाद सी को इससे मिलाएंगे, किससे, एक से। यानी यहाँ पे खास बात ये ध्यान रखना, एक नीचे का ट्रायंगल बनाना है और एक ऊपर का ट्रायंगल बनाना है। मगर बनाते समय ये ध्यान देना है कि जो पहला वाला लाइन जिसको काटा है ना, बड़े वाले को, बारह वाला को हमेशा काटेगा, और बारह वाला पहला जिसको काटा है ना वहीं पे वो जाएगा। अगर आपका प्रॉपर सही जा रहा है ना तो वो वहीं पे काटेगा, इधर उधर जाएगा ही नहीं, ठीक है। और नीचे का जब ट्रायंगल बनाएंगे तो उसके साथ जाएगा, जा रहा है ना, देखिए मेरा वहीं पे आया समझ में। एक ए को मान के एक ट्रायंगल और सी, एक सी को ट्रायंगल एक ए को ट्रायंगल, यानी मिला जुला के वहाँ डब्लू बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसमें इसको जब बनाइएगा तो देखिए जो सेंटर हमारा बना, ये एक सेंटर ये बना हम, ठीक है, सेंटर ये बना है। अब क्या है ना कि आप इस कंपास को, कंपास को इस पे रखिएगा, ठीक है, और तीन पे, और आप आराम से घुमाते जाइएगा, वो चार पे मिल जाएगा। अगर चार पे नहीं मिला मतलब आपका गलत है, ठीक है, दम गलत है। उसी तरह से इस पे रखिएगा, ठीक है, इस पे रखिएगा, एक पे रख दीजिएगा पेंसिल को, एक पे लोहा वाला, सॉरी यहाँ पे लोहा वाला और एक पे पेंसिल, और इसको जैसा ही घुमाइएगा वो दम जा कर के दो पे मिल जाएगा। नहीं मिल रहा है, गलत है। सिमिलरली एक को सेंटर मानिएगा और तीन पे कम पेंसिल को रखिएगा ऐसे, ठीक है ना, और ये जब घूमेगा ना तो ये दो पे जाके दम मिल जाएगा। अगर दो पे नहीं मिल रहा है मतलब आपका क्या है, गलत है। उसी तरह से सी को सेंटर मान के एक पे एक से चार को मिलेगा। अगर एक पे एक से चलना शुरू किए हैं और चार पे जाके दम मिल जाना चाहिए। अगर चार पे नहीं मिल रहा है मतलब आपका आंसर क्या है, गलत है। मिला जुला के मेरा सही बन गया है, इलिप्स लग रहा है, नहीं अंडा दिख रहा है, ठीक है। तो इस तरह से है फोर सेंटर मेथड बनाना है, ठीक है। इसी को अगर एक्स वाई प्लेन में, वाई जेड प्लेन में अगर बनाना होगा तो सिर्फ एक तरफ 90 डिग्री और दूसरा तरफ 30 डिग्री लेके बनाएंगे, बन जाएगा। बोलो कोई दिक्कत है? ठीक है, स्टॉप करो। क्या?